अस्सलाम वालेकुम जी, इस लेसन में हम लोग wireframes और विजुअल डिज़ाइंस को थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। तो wireframes क्यों इम्पोर्टेंट हैं, इसके क्या बेनिफिट्स हैं। तो अब आप लोग बता सकते हैं कि wireframing के क्या बेनिफिट्स हैं। थोड़ी देर सोचें और लेट्स थिंक कि हमें wireframing के क्या क्या बेनिफिट्स मिल सकते हैं before getting into the visual design. तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि wireframing दो तरह से हो सकती है। एक को हम कहते हैं कि लो फिडेलिटी वायर फ्रेम, इसका क्या फ़ायदा हो सकता है, और फिर बाद में हम इसको कन्वर्ट करते हैं हाई फिडेलिटी wireframes के अंदर। तो अगर हम सिर्फ wireframes की बात करें तो इसका पहला बेनिफिट हमारे पास ये है कि we can get our ideas on to the paper, ठीक है, वेरी फास्ट। हम बहुत जल्दी अपने जो जहन में आइडियाज़ हमारे जनरेट हो रहे हैं, हम उसको बड़ी जल्दी से अपने पेपर के ऊपर पुट कर सकते हैं, बजाय कि हम किसी टूल का इस्तेमाल करें और हम बटन्स को प्लेस करने में और शेप्स को ड्रॉ करने में अपना वक्त ज़ाया करते रहें। इससे बेहतर है कि हम लो फिडेलिटी wireframes को प्रेफर करें और जो भी आपके जहन में आइडियाज़ जनरेट हो रहे हैं उनको फ़ौरन से पेपर के ऊपर प्लेस करें, ठीक है। तो wireframing का एक सबसे बड़ा ये बेनिफिट है। तो सेकंड बेनिफिट क्या हो सकता है? अब ये जितने भी आइडियाज़ हमारे जहन में जनरेट हो रहे हैं और उसको हम पेपर पे प्लेस करते जा रहे हैं, so we can test these rough ideas, ठीक है। हम इन कॉन्सेप्ट्स को अपनी टीम के साथ शेयर कर सकते हैं, अपने यूज़र्स के साथ शेयर कर सकते हैं और हम देख सकते हैं कि हमारे जो रफ़ से आइडियाज़ हैं वो किस डायरेक्शन में जा रहे हैं, उसकी क्या इंपॉर्टेंस है पूरे डिज़ाइन प्रोसेस में, और हम उनको इन रफ़ आइडियाज़ को वक्त के साथ साथ मेच्योर कर सकते हैं, ठीक है। पॉसिबल है कि आप लो फिडेलिटी wireframes के अंदर ही रहते हुए अपने रफ़ आइडियाज़ को मेच्योर करते रहें। और थर्ड हमारे पास जो इसका बेनिफिट है वो ये है कि it's a very quick process, ठीक है, ये चीप प्रोसेस है और ये इजी प्रोसेस है, ठीक है। इसीलिए हम wireframes को पहले प्रेफर करते हैं so that we can have something on the paper. इसके बाद अगर हम स्पेसिफिकली हाई फिडेलिटी wireframes की बात करें तो हाई फिडेलिटी wireframes ज़्यादा डिटेल्स के साथ होते हैं, ठीक है, इनमें आप ज़्यादा डिटेल्स को मेंशन करते हैं, ये ज़्यादा रियलिस्टिक होते हैं और यूज़र कैन रियली understand कि जो हाई फिडेलिटी wireframes में आप उनको दिखा रहे हैं, जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा वो कुछ ऐसा होगा, ठीक है। तो हाई फिडेलिटी wireframes के अंदर काफ़ी हद तक आइडिया किया जा सकता है कि फ़ाइनल प्रोडक्ट या फाइनल डिज़ाइन किस तरह से हमें नज़र आएगा। तो मैं आपके साथ कुछ रूल्स शेयर कर देता हूँ कि wireframing के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं वो क्या हैं और आपको इन रूल्स को फॉलो करना चाहिए। तो the first one is always starts with a pencil and paper, ठीक है। आप पेंसिल पेपर से स्टार्ट कर सकते हैं। आपके घर में जो भी वाइट पेपर्स अवेलेबल हैं, कोई रजिस्टर रजिस्टर्स पड़े हैं, तो पेंसिल उठाएं और जो कॉन्सेप्ट्स आपके जहन में आते हैं, जो आइडियाज़ आपके जहन में जनरेट होते हैं, उनको फ़ौरन से अपनी, अपने पेपर के ऊपर प्लेस करते जाएं, ठीक है। तो always starts with pencil and paper. इसके बाद ऑलवेज क्रिएट बेसिक आइडियाज़, ठीक है। बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी की तरफ ना जाएं, बेसिक्स को डिज़ाइन करें और उस पर फीडबैक गेट करें कि what your team says and what the user says. और थर्ड हमारे पास आ जाता है कि आपने जो अपने कॉपी के ऊपर वायर फ्रेम्स को डिज़ाइन किया, कॉन्सेप्ट्स को डिज़ाइन किया, तो उन फिज़िकल कॉन्सेप्ट्स को कन्वर्ट करें डिजिटल कॉन्सेप्ट्स के अंदर, ठीक है। तो ये हमारे पास कुछ रूल्स हैं जो कि हम ड्यूरिंग वायर फ्रेमिंग इनको अडॉप्ट करते हैं। और एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि do not worry about the tidiness of your concepts, के आपका जो स्केच है वो देखने में कितना बुरा है, you do you do not have to worry for it. बस आपको पता चलना चाहिए कि what concepts you want to deliver. तो मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ विजुअल्स में। तो ये अगर आपके पास कोई पेंसिल है तो this is how you can create the low fidelity wireframes. ये भी थोड़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी है, जो ज़्यादा बेसिक्स हैं वो कुछ इस तरह से किया जा सकता है, ठीक है। तो low fidelity wireframes this can be considered, लेकिन ये थोड़े से बेहतर डिज़ाइंस हैं। तो इसमें आपको कुछ कॉन्सेप्ट्स पता चल रहे हैं कि यहाँ पे कुछ टैब्स होंगे, यहाँ पे कुछ इमेजेस नज़र आएंगी और यूज़र इस तरह से इंटरेक्ट कर सकता है। और जो रिपोर्ट है, जो रिक्वेस्ट है, वो कुछ आपको टेक्स्ट में नज़र आएगी, नीचे बटन्स नज़र आएंगे। सो आप बड़ी जल्दी से अपने कॉन्सेप्ट्स को पेपर के ऊपर पुट डाउन कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम हाई फिडेलिटी वायर फ्रेम्स की बात करें तो हाई फिडेलिटी वायर फ्रेम्स में इमेजेस नहीं होती, इसमें कलर्स नहीं होते, इसमें आइकॉन्स को भी ज़्यादा प्रेफर नहीं किया जाता, सिर्फ़ और सिर्फ थोड़ा लेआउट बेहतर किया जाता है और डमी टेक्स्ट के साथ काम चलाया जाता है। सो यहाँ पे जो उसका स्ट्रक्चर है वो थोड़ा बेहतर है और यहाँ से हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो फाइनल प्रोडक्ट है वो हमें किस तरह से नज़र आएगी, ठीक है। और अगर हम विजुअल डिज़ाइंस की बात करें तो how the actual design will look, इसमें कलर्स भी होंगे, इमेजेस भी होंगी, फॉन्ट हम कौन सा यूज़ करेंगे, कहाँ पे कैसा यूज़ करेंगे, बटन के शेडोज़ और everything. So this is the actual the visual design. तो यहाँ पे अगर हम visual design के कुछ एलिमेंट्स को डिस्कस करें कि visual design किन किन चीज़ों को यूज़ करके बनाया जा सकता है। So the first one is the lines, ठीक है। सो ये स्पेसिफिकली सिर्फ वेबसाइट और मोबाइल एप्लीकेशंस के लिए नहीं बल्कि आपके ग्राफिक डिज़ाइन में जितने भी डिज़ाइंस आप क्रिएट करते हैं वहाँ पे डिज़ाइन एलिमेंट्स बिल्कुल सेम है, ठीक है। तो लाइंस को यूज़ किया जा सकता है। इसके अलावा आप शेप्स को यूज़ कर सकते हैं और कलर्स को यूज़ किया जाता है, आप टेक्सचर को यूज़ करेंगे और इसके अलावा आप टाइपोग्राफी को इस्तेमाल करेंगे अपने डिज़ाइंस बनाने के लिए, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है specifically for the websites and mobile applications, principles of design. तो सबसे पहला है जी अलाइनमेंट। तो इस चीज़ का हमें ख़ास ख्याल रखना है। तो यहाँ पे आपको एक बैड एग्जांपल नज़र आएगी लेफ़्ट साइड पे और राइट साइड पे आपको एक गुड एग्जांपल नज़र आएगी। तो अगर अलाइनमेंट का ख्याल ना रखा जाए, so this is how things gonna work कि एक साइड पे तो आपको लेफ़्ट अलाइनमेंट नज़र आ रही है, लेकिन बाकी साइड्स में आपको मिडल uh, अलाइनमेंट, यहाँ पे देखें this is not the left alignment. तो ख़ास ख्याल रखा जाता है कि अलाइनमेंट ठीक हो। So this is the first principles of design. इसके बाद कंट्रास्ट है जी। सो आपके डिज़ाइन में जितना बेहतर कंट्रास्ट होगा, जितना बेहतर एक यूज़र डिफ्रेंशिएट कर सकता है डिफरेंट कंटेंट को, तो उतना बेहतर आपका यूज़र एक्सपीरियंस हो सकता है। तो अगर आप कोई हेडिंग प्लेस कर रहे हैं और उसका कलर चेंज करके आपका कंटेंट ज़्यादा बेहतर लेजिबल हो सकता है, understandable हो सकता है, तो आप कंट्रास्ट को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद हमारे पास आता है विजुअल हायरार्की, कि आप डिफ़ाइन कर लेते हैं कि हेडिंग्स के अंदर आप क्या टाइपोग्राफी का स्टाइल यूज़ करेंगे, जो उसकी सब हेडिंग होती है और बाकी जो डिस्क्रिप्शन होती है। सो विजुअल हायरार्की आपके डिज़ाइन को मज़ीद बेहतर बना सकता है और in fact the user experience as well. उसके बाद हम आते हैं जी प्रॉक्सिमिटी के ऊपर। ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है डिज़ाइन का कि जो क्लोजली रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है वो कोशिश की जाती है कि उनको एक जगह पे प्लेस किया जाए। जैसा कि हम इंफॉर्मेशन आर्किटेक्चर की बात कर रहे थे, तो इंफॉर्मेशन आर्किटेक्चर के लिए अगर आप कोई मेन्यू डिज़ाइन कर रहे हैं, आप इंफॉर्मेशन को ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं, तो जो एक जैसी इंफॉर्मेशन है आप उसको एक जगह पे प्लेस करेंगे, ठीक है, so that the user may know कि अगर मैं इस स्पेसिफिक कैटेगरी में जाता हूँ तो मुझे यहाँ पे क्या कुछ मिल सकता है। So this is also the very important principle of design. इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है जी लेआउट्स। तो इसका आपको पता होना चाहिए कि हम किस किस तरह से लेआउट्स को इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी इंफॉर्मेशन को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए। तो यहाँ पे ग्रिड सिस्टम की एग्जांपल दी गई है कि सपोज़ अगर आप कोई ऐसी एप्लीकेशन डिज़ाइन करें जिसमें आपने इमेजेस को डिस्प्ले करना है, तो आप ग्रिड सिस्टम को इस्तेमाल करते हुए अपनी इमेजेस को प्लेस कर सकते हैं, ठीक है। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आपको डिफरेंट लेआउट्स का अंदाज़ा होना चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट प्रिंसिपल हमारे पास है जी वाइट स्पेस का। सो यहाँ पे गूगल की एग्जांपल है। So there should be enough white space to while representing your content, ताकि वो ज़्यादा लेजिबल हो, वो क्लियर हो और उसको understand आसानी से किया जा सके।
उसके बाद consistency is also another important thing जो कि डिज़ाइन में बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। जैसे कि यहाँ पे हमारे पास अमेज़ोन की एग्जांपल है, तो आप अपने सिस्टम के अंदर कोई अगर बटन यूज़ कर रहे हैं और आपने बटन को एक स्पेसिफिक स्टाइल दिया हुआ है, उसका एक शेडो है, उसका एक स्पेसिफिक कलर है और उसमें आपने एक स्पेसिफिक टाइप फेस यूज़ किया हुआ है जिसका एक स्पेसिफिक फ़ॉन्ट स्टाइल और फ़ॉन्ट साइज़ है, तो आपकी कोशिश होगी कि आप थ्रू आउट द सिस्टम उसी स्टाइल को कॉपी करें और अपने बाकी सिस्टम में भी यूज़ करें ताकि आपके सिस्टम में एक कंसिस्टेंसी नज़र आए। सो ये भी आपका सिस्टम का एक बड़ा इंपॉर्टेंट एलिमेंट है। सो ये कुछ डिज़ाइन प्रिंसिपल्स थे जिसका हम ख़ास ख्याल रखते हैं। इसके बाद हम ये देख लेते हैं कि यूज़र फ्लोज़ कैसे जनरेट किए जाते हैं। तो विमसिकल मैंने आपसे पहले भी एक दफ़ा टूल शेयर किया था कि इसमें हम जब ब्रेनस्टॉर्मिंग करते हैं लोगो डिज़ाइंस के लिए तो विमसिकल को कैसे इफ़ेक्टिवली इस्तेमाल किया जा सकता है। तो इसमें जब आप लोग वायर फ्रेम से पहले जब रिसर्च कर लेते हैं, सारा कुछ कर लेते हैं, तो हम विमसिकल को यूज़ कर सकते हैं अपने यूज़र फ्लो को डिज़ाइन करने के लिए। तो मैं यहाँ से टेक्स्ट ऐड करता हूँ। आप इंफॉर्मेशन आर्किटेक्चर के लिए भी इस टूल को यूज़ कर सकते हैं। तो I just wrote home page, ठीक है, इसको मैं मिडिल अलाइन कर लेता हूँ, इसकी हेडिंग थोड़ा सा इसको लार्ज कर लेते हैं, बोल्ड कर लेते हैं, ठीक है। इसके बाद मैं इसको यहाँ से कॉपी करता हूँ और मैं इसका टेक्स्ट करता हूँ जी प्रोडक्ट्स, ठीक है। इसके बाद मज़ीद मेरे पास पेजेस आएंगे आर स्टोरी, ठीक है जी, और हमारे पास आ सकते हैं जी कॉन्टेक्ट अस। इसके अलावा और हमारे पास आ सकता है जी अबाउट अस, और हमारे पास मज़ीद और भी पेजेस आ सकते हैं जैसा कि प्राइवेसी पॉलिसी, ठीक है जी। तो विमसिकल का फ़ायदा ये है कि यहाँ पे मैं कंटेंट बड़ी आसानी से ऑर्गेनाइज़ कर सकता हूँ, इसको एडिट कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ से कनेक्टर लेता हूँ और होम पेज को कनेक्ट कर देता हूँ इस प्रोडक्ट के साथ, होम पेज को कनेक्ट कर देता हूँ और स्टोरी के साथ, होम पेज को कनेक्ट करते हैं जी कॉन्टैक्ट अस के साथ, और इसी तरह से होम पेज को अबाउट अस के साथ, और होम पेज को कनेक्ट करते हैं प्राइवेसी पॉलिसी के साथ, ठीक है। तो हम मज़ीद यहाँ पे कंटेंट ऐड करते हैं, जैसे प्रोडक्ट्स के अंदर हम ऐड कर लेते हैं कि ऐड टू कार्ट, ठीक है, फॉर एग्जांपल। इसके बाद हम एक और इसमें ऐड करते हैं, that is going to be checkout, ठीक है। और यहाँ से हम प्रोडक्ट्स के बाद ऐड कर देते हैं ऐड टू कार्ट को, और ऐड टू कार्ट को कनेक्ट कर देते हैं चेकआउट के साथ। और in case in the future मैंने इसमें मज़ीद चीज़ों को ऐड करना है, मैंने इनको मूव करना चाह रहा हूँ, तो सिंपल आप इसको सेलेक्ट करें, आप इसको मूव करें, और जो ये वाला कनेक्टर है ये हमेशा इसके साथ रहेगा। तो इस तरह से आप अपने सिस्टम के यूज़र फ्लोज़ को बना सकते हैं, आप अपने आर्किटेक्चर को विमसिकल के अंदर डिज़ाइन कर सकते हैं। तो उसको यहाँ से शेयर भी किया जा सकता है, इसकी इमेजेस को भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। So this is how Whimsical can be used to create the flow charts, your information architecture, your user flows और बाकी जो भी इंफॉर्मेशन आप यहाँ पे टेस्ट करना चाह रहे हैं। So this was all about the U X process, और इसमें हमने Wireframing और visual design को देखा। तो नेक्स्ट में हम यूजेबिलिटी टेस्टिंग को देखेंगे और उसके बाद Adobe XD start करेंगे। So see you in the next lesson, thank you so much.